जोहर दोस्तों एक बर फिर से हमारे यूटूब चेनल जोहर जाखन इस्टड़ी में आपका बहुत बहुत स्वागत है जैसा कि आप सभी जानते हैं कि जारखन में सिचक बाहली बहुत जल्द होने वाली है लेकिन दोस्तों एक पेपर में एक न्यूज चपी है जिसके बारे 6282 राइज के हैं तो पूरा डिटल बताते हैं इस न्यूज का कि आखिर इसमें क्या लिखा है क्या सच है क्या जूट है सब कुछ बताएंगे उससे पहले अगर आप हमारी यूटूब चैनल मुनाया तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें देखे दोस्तों यह जो दूसरे राइज के हैं तो यहां पर मैं आपको बता दो 3628 ही नहीं इससे जदा हैं दूसरे राइज के कैसे मैं आपको बताता हूँ देखे दोस्तों यहां पर जो आकड़ा दिया गया है बावन हजार आठ 48 student जेटेट पास हुए थे तो यहां 2013 का आकड़ा नहीं दिया हुआ है यानि 2013 में भी बहुत इसे चात रह थे जो की इसमें जेटेट पास होके अभी तक बेरोजगार है तो कुल मिला कर यदि देखा जाए तो दोस्तो यहां पर 7000 के आस पास दुसरे राइज़ों के लोग इसमें पास हैं दोस्तो मैं आपको बता दूँ यहां पर क्या लिखा है बाहरी अभी अर्टियों में अधिक बिहार के हैं कुछ लोग कहते हैं कि यह गलत नीवज़ रिखा हुआ है दोस्तो तो यहां पर 2016 का सिर्फ आंकड़ा दिया हुआ है, बारे अभियरतियों में अधिक बिहार के, 2016 में सफल जेटेट अभियरतियों 368 अभियरति दूसरी राइज के हैं, इनमें कच्छा 1-5 के लिए 266 और कच्छा 6-8 के लिए 2361 अभियरति सफल हुए थे, दूसरी राइज जो क सबसे अधिक अभियरति बिहार के हैं, इसके आलवा पच्छिम बंगाल, उत्तरपरदेस और उडिसा के भी कुछ लोग सामिल हैं, तो इससे साब जायर होता है कि सिर्फ यहां पर 2016 कांकड़ा दिया हुआ है, तो यहां पर 2013 कांकड़ा नहीं है, तो 2013 में भी बहुत सारे इस 40,000 पास हुए थे, जेटेट पास थे, और इसमें क्या कुछ लिखाया है, दोस्तों थोड़ा बता दें, आने वाले दिनों में राज में जितनी भी न्युक्तिया होने वाली है, उन्हें में सबसे अधिक पस सिचकों के हैं, राज सरकार द्वारा प्रात्मिक और मध्य बि सकते हैं, तो यहां पर इन्होंने एक गलत चीज लिखा है, सिर्फ 2013 नहीं, 2016 नहीं, 2013 वाले भी आविदन कर सकते हैं, ठीक है, सबसे हम बात है कि इन योग अभियर्तियों में मात्र 3688 अभियर्ती ही 3688 नहीं है, बबुआ की अबुआ की बबुआ सरकार, 2016 के अनुसर 3688 है, 2013 में भी बहुत सारे इसे चात रहे हैं, जो बाहर से पास हुए हैं, तो कुल मिलाकर यहीं पर लिखा गया है, और यहां पर यह भी लिखा गया है, 20 मही तक अधियाजना कर्मचारी चेहन आयोग को भेज दी जाएगी, यानि 20 मही तक भेज दी जाएगी, और उसके बाद पह पहले वाले का अधिकतर का उम्र सिमा समाप्त हो गई है, बाबो उम्र सिमा में भी साथ साल का सरकार छूट दे रही है, ठीक है, सबका उम्र सिमा नहीं समाप्त हुए बाबो, दुसरी बार वर्स 2013 में जारकन सिजक पातरता परिशा में 22,848 अभियरती ही सपहल हुए थे, तो इस न्यूज के माइधम से जो भी जिसने भी न्यूज बनाया है, वो दिखाना चाहता है कि 3628 अभियरती ही दूसरी राइज के हैं, तो ये गलत है, क्योंकि दोस्तो मेरे ही सामने काफी ऐसे चातर हैं, जो 2013 में टेट पास हैं, और अभी तक उनका उम्र बचा हुआ है, तो उसी परकार दूसरे राइज के भी लोग है, और उम्र सिमा में भी जहरकन सरकार ने साथ साल का छूट दिया है, साथ साल छूट देने जा रही है, जितना साल से बाहली नहीं हुए, उतनी साल का छूट दे रही है, तो 2013 वाला भी इसमें आई गा ही, तो कहने का मतलब है कि बाहर से 7,000 के आसपास लोग इस बाहली में सामिल होंगे, और जहरकन सरकार का कहना है, कि हम पर थम चरन में जो बाहली करेंगे, उसमें 26,000 करेंगे, और दियुत चरन में जो करेंगे, उसमें 24,000 करेंगे, और जेट अब भी हम नहीं लेने वाले हैं, लेकिन दोस्तों मै आपको बता दूँ भले ही सरकार कह रही है कि हम बहुत जल्द बहाली लेने जा रहे हैं लेकिन ये बहाली दोस्तो इतना जल्दी नहीं होने वाली है जब तक जेटेट नहीं होगा या सीटेट माइन नहीं होगा ये मुस्किल नजर आती है दोस्तो आप बोलिएगा कि नहीं अपने मतलब के कारण कह रहा है कि नहीं होगा, देखो भाई मैं जो कह रहा हूँ, सच कह रहा हूँ, क्योंकि आप देख सकते हो, कोट का छरी में क्या होता है केस किया हुआ है ठीक है, केस केस का सुनवाई जून में होने वाला है पर बीच में डिसीजन आएगा कि जे टेट परिछा ले लेना है या सी टेट को माइन कर देना है क्योंकि हाइगोड जो डिसीजन देगा उसको तो एमन सुरेन को मनना पड़ेगा सिंपल सा बात है और सरकार के पास कोई बहाना नहीं है क्योंकि इन्होंने दो वर्स इतने सालों में लेकिन जो होगा उजमने बता रहां देखेगा form on sub बरा जाएगा और एक अदालत का decision आएगा high court से decision आएगा और सरकार को अपना जो vacancy है उसको stay करना पड़ेगा और सारा काम करना पड़ेगा तो देखते हैं आगे क्या होता है फिलाव के लिए बस जान लिजिए कि बाहरी 7000 इसमें आ रहा है फॉम बरने के लिए ठीक है तो सरकार का जो यह कहना है बहुत कम है बहुत कम नहीं है बहुत जादा है ठीक है चलो friends बाई बाई टेक कैर